हाई फ्रेंज आप वल्कम यूओल स्वागत करता हूँ आपका इस च्छकास वीडियो में जो कि खास तरह से बनाई गई है टाइटल यह कर सकते हैं ओनोरेफिक वर्ड्स के लिए देखते हैं क्या होते हैं और कैसे होते हैं फ्रेंज आपको चार वर्ड में बात को चार होती है आप क्या है टाइटल के लिए हमारे सभी लोगों के नामों के पाले देखते हैं क्या और कैसे F निकालते हैं तो स्री या स्रीमान लिखा लता है नेक्स्ट आते हैं मिसेज मिसेज इसको लिखते हैं मिसेज और पढ़ते हैं मिसेज और इसका अर्थ होता है श्रीमती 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 नेक्स्ट आते हैं लिखते हैं मिज लेकिन अर्थ इसका होता है सू स्री शूमश्री और इसका पर्योगा मुहा करते हैं जब हमें किसी लड़की का यह पता ना चले कि वह साधी सुदा है या नहीं है Confusion रह है कि इस महानने सबहुच कि आज सकल की जो MODERN A से इसमें लड़का आइसे चलती है कि पता है जब यूटा इनका साधी है साधी हुआ है नहीं हुआ है तो जब कुमारी और इसका परेयों हम वहां करते हैं उस लड़की या पुन लड़कियों के लिए करते हैं जिनका साधी नहीं वा है और हमijnे पत्था पता सल जारता है कि इन PACا साधी नहीं वा है तो जाहिए इन चारों का अर्थ आपको सव्थ में आ गया होगा और नेक्स्ट हैं मैड होदया हैं चार के जगह दो एक्स्रा दिया जो की खास तर से अशकुलें बोले जाते हैं पड़िआ जाते हैं कर दो क्या जाते हैं जो की तो यह नि में परियों कियाता है पद्री के रूप में परियों कियाता है all the best thank you very much nice to meet you